दोस्तों आइए शुरू करते हैं कल की एक्सपायरी के एनालिसिस और जानने की कोशिश करते हैं कल बाजार जो है किस साइड ट्रेड कर सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आज आपको बता दें कि कई लोगों ने जो है सरप्राइज नोट किया जब हमने जो है बिल्कुल बॉटम पे जो है बोला कि यहाँ पे सारे जो सेल हैं उसको बुक कर लीजिए और यहाँ से bank nifty को बाई दिया इकतालीस आठ सौ पचास के ऊपर और बाई देते ही bank nifty रॉकेट हो गई। तो हमने जस्ट ऐसे फन के लिए लिख दिया था कि ऑपरेटर कॉल है, बल्कि ये ऑपरेटर कॉल वगैरह कुछ नहीं थी, ये जस्ट हमारे behind of data, behind of chart, behind of जो भी हमारी एनालिसिस होती है उसी के हिसाब से थी। अगर आप देखेंगे तो मैंने बहुत पहले से जो है आपको एड, अ, यहाँ से करना शुरू किया था कि हमारा जो मेन जो डिमांड जोन है ये रहेगा, इसके नीचे ही पैनिक मचेगा। तो आप देख सकते हैं कि एग्जैक्टली उसी लेवल पे आया और यहाँ पे रुकता हुआ दिखाई दिया। सो सिंपल मुझे प्राइस एक्शन दिखा, मैंने आपको बाई दिया और इसके पीछे कोई भी जो है ऐसी हिडन चीज़ नहीं थी जिसको आप ना समझ पाओ। सिर्फ और सिर्फ सिंपल सी दोस्तों एनालिसिस है, सिंपल सी लर्निंग है, जिसको मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग सीख लीजिए। और जो हमारा नेक्स्ट बैच है वो जस्ट दो दिन बाद है, केवल दो दिन बाद स्टार्ट हो जाएगा। जिन्होंने भी शीट बुक किया उनकी जर्नी स्टार्ट होगी, जिन्होंने अभी तक नहीं बुक किया, सोच रहे हैं, विचार रहे हैं, वो बिल्कुल ना सोचें, जस्ट ग्रैब कीजिए, क्योंकि प्रॉफिट के लिए तो पूरी लाइफ है, एक बार सीख लेंगे तो जीवन भर कमाना है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए कल के लिए जो रेजिस्टेंस निकाला है वो है बयालीस हज़ार छः सौ पैंतीस और जो सपोर्ट है इकतालीस हज़ार छः सौ उन्नासी। अभी कमिंग वीक में काफ़ी सारे डेटा भी हैं, सीपीआई वगैरह का डेटा आने हैं। बाजार की जो नज़र है एग्जैक्टली उसी के ऊपर है, सीपीआई के ऊपर जो है बाजार आपको फोकस करता हुआ दिखाई देगा। अब वो सारे लोग जिनको लग रहा है कि पुट बाई करके ट्रैप हो गए हैं या कॉल बाई करके ट्रैप हो गए, देखिए अगर आपने कल के एक्सपायरी में किया है तो चाहे आप कॉल के साइड हो चाहे आप पुट के साइड हो, किसी भी साइड हो तो आप ट्रैप हो सकते हो। मैं नहीं कह रहा कि हो जाओगे, पुट हो जाएगा या कॉल हो जाएगा, क्योंकि मार्केट आजकल बहुत ही अनप्रडिक्टेबल है, ठीक है। लेकिन यहाँ से फेवर अब जो है बाई साइड जो है ज़्यादा दिख रहा है, क्योंकि मार्केट ने एक अच्छे लेवल से सपोर्ट लिया है। और ये जो ब्लू ट्रेंड लाइन देख रहे हो जो कि 322 का जो है लेवल है, बयालीस हज़ार तीन सौ बाईस, अगर ये लेवल निकल गया तो आपको कल 620 तक जो है जाता हुआ bank nifty दिख सकता है। एनी how 500 तो हिट कर ही देगा, उसके बाद 620 दिख सकता है। 620 635 के ऊपर असली शॉर्ट कवरिंग बनेगी तेजी वाली, ठीक है। अगर ये लेवल नहीं क्रॉस होगा तो यहाँ से अगेन आप फिर से रेंज बाउंड हो जाएंगे, फिर से आप थोड़ा करेक्शन करेंगे। तो एक्सपायरी है तो बिल्कुल बट ऑब्वियस है कि दोनों साइड मूव आना ही आना है। और सपोर्ट इकतालीस छः सौ उनासी है, डे टाइम फ्रेम पे काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। ये सपोर्ट इतना इजीली नहीं ब्रेक होगा, क्योंकि इस सपोर्ट के ब्रेक होने का मतलब है कि पैनिक आना। तो यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा कि ये इतना जल्दी ब्रेक नहीं होगा। अगर आप देखेंगे तो मैंने मॉर्निंग में जब आपको एग्जिट दिलाया, वहाँ से मार्केट ने काफ़ी जो है बिल्कुल दोनों साइड जो है मूव दिया, बिल्कुल दोनों साइड। आप अगर इस रेंज को नहीं पकड़ पाए तो किसी भी साइड ट्रेड लिए तो ट्रैप हो गए। लेकिन हमारा जो एक व्यू था कि क्लोजिंग आएगी ग्रीन ही, और क्लोजिंग जो है ग्रीन में आई, वो सक्सेसफुली हो गया। 230 के आसपास जो है क्लोजिंग आई है। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, तो सिंपल सा लेवल है, 230 की क्लोजिंग आई है, सात से सत्तर पॉइंट की और कंफर्मेशन रेंज है। 320 के अगर ऊपर निकल के प्रॉपरली सस्टेन कर रहा है bank nifty तो आप उसको बाई कीजिए, टारगेट 420।
525 और 620 के होंगे, ये तीन टारगेट होंगे। अगर इन केस मार्केट यहाँ से रिवर्स करता है, रिवर्स करने के बाद आपका जो लेवल है बयालीस हज़ार एक सौ पचहत्तर का टूट जाता है तो आप यहाँ से सेल कर सकते हैं। डायरेक्ट टारगेट बयालीस हज़ार के होंगे और बयालीस हज़ार के बाद अगर मार्केट गिरता है तो इकतालीस हज़ार आठ सौ, सात सौ पचास तक हो सकता है। लेकिन अगर आपको सेल करना है तो आप nifty को ज़्यादा प्रेफर कीजिएगा। bank nifty में थोड़ा सा बाई साइड रहिएगा, क्योंकि bank nifty पीछे दो दिनों में परफॉर्म नहीं की, आज जो उसने परफॉर्म किया तो मे भी हो सकता है कि ये सिर्फ एक शुरुआत हो और आगे bank nifty अच्छी खासी जो है चाल दे सकती है। तो इसलिए शॉर्ट के लिए nifty जो है ज़्यादा प्रेफर कीजिएगा। अब देखिए अगर nifty के ऊपर आप नज़र डालेंगे तो nifty का जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो लेवल है वो अठारह हज़ार इक्कीस का रेजिस्टेंस है। जब तक nifty अठारह हज़ार को नहीं निकालेगी हम बाई नहीं करेंगे। मैंने मॉर्निंग में ट्विटर पे आपको यही जो है व्यू दिया था कि अठारह हज़ार, अठारह हज़ार पच्चीस, बीस निकलने दीजिएगा तब बाई कीजिएगा, अदरवाइज नहीं। सपोर्ट देखेंगे तो सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर का है, बहुत ही अच्छा सपोर्ट है। इस सपोर्ट के नीचे तो बेसिकली यहाँ से पैनिक जो है दिखता है। सात सौ पचहत्तर अगर ब्रेक होगा तो छः सौ पंद्रह तक आराम से जो है आप जा सकते हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा, लेकिन प्रॉपरली सस्टेन होने के बाद। तो कल आपको nifty में किस हिसाब से जो है ट्रेड लेना है, nifty में किस हिसाब से हमें जो है काम करके चलना है। देखिए Nifty compare to bank Nifty तो डेफिनेटली यहाँ से वीक दिख रही है। nifty में स्ट्रेंथ तभी आएगी जब अठारह हज़ार बीस पच्चीस ब्रेक होगा। तो अगर अठारह हज़ार बीस पच्चीस ब्रेक होता है तो वहाँ से आप बाई कर सकते हैं, अगर नहीं ब्रेक होता है तो उसी लेवल पे शॉर्ट कीजिए। बॉटम लेवल पे सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, आठ सौ पच्चीस के पास सपोर्ट आता हुआ दिखेगा। अगर ये लेवल होल्ड आउट कर रही है तो यहाँ से आप बाई करके भी काम कर सकते हैं। सात सौ पचहत्तर, सात सौ पचासी का जो है सेल यहाँ पे मेंटेन करने होंगे। अब देखिए bank nifty का जो डेटा है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज काफ़ी सारे कॉल सेलर एग्जिट लेते हुए दिखाई दिए हैं। अब मात्र इक्कीस लाख कॉल सेलर हैं और सोलह लाख जो है पुट सेलर है, तो काफ़ी डेटा जो है बिल्कुल बराबर का आ चुका है। लेकिन इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एफ एंड ओ का डेटा। एफ एंड ओ का डेटा जो आएगा उसमें अगर आज डेटा में चेंज होता है, जो बड़े ट्रेडर हैं वो अपनी पोजीशन छोड़ के सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग भी करते हैं, तो एक सिग्नल होगा कि हम कल ऊपर जा सकते हैं। अगर वो प्रॉफिट बुकिंग नहीं किए हैं, सेम कंटिन्यू पुट होल्ड कर रहे हैं, तो समझ लीजिए कि ये सिर्फ एक डेड कैट बाउंस था, आज के लिए था, एक्सपायरी के पहले। कल से फिर हम अपने on the way sell on rise की तरफ रहेंगे। इसलिए ट्विटर पे डेटा जरूर चेक करना है। देखिए यहाँ पे बयालीस हज़ार दो सौ पे हाईएस्ट जो है ओ आई है नियर में तिहत्तर हज़ार, उससे ज़्यादा है तीन सौ पे तिरानवे हज़ार। तो इसलिए तीन सौ बाईस के ऊपर ही असली जो है मूव आएगी आपको, असली शॉर्ट कवरिंग अच्छी खासी, जो कि पाँच सौ तक लेके जाएगी। पाँच सौ के बाद जो है आप छः सौ बीस तक जा सकते हैं। छः सौ बीस के ऊपर अगेन फिर से फ्रेश शॉर्ट कवरिंग बनेगी। मोटा मोटी जो बेहद जो इंपॉर्टेंट लेवल आके निकल के आ रहा है वो है बयालीस हज़ार का, एक लाख चौंसठ हज़ार यहाँ पे सेलर है, तो बयालीस हज़ार कल नहीं टूटेगा, डेफिनेटली बयालीस हज़ार का सपोर्ट यहाँ पे है और ऊपर बयालीस हज़ार छः सौ बीस ये लेवल जो है इंपॉर्टेंट है। लेकिन सपोर्ट की मात्रा यहाँ पे अच्छी खासी है, बयालीस हज़ार के ऊपर ज़्यादा जो है राइटिंग है, तो बयालीस हज़ार किसी भी तरीके से एक अच्छा सपोर्ट जो है यहाँ पे आता हुआ दिखाई देगा। nifty के ऊपर अगर फोकस करेंगे तो nifty का डेटा अभी भी जो है हमें वीक दिखाई देगा। अब देखिए छब्बीस लाख जो है कॉल सेलर है और मात्र पंद्रह लाख जो पुट सेलर है, तो nifty का डेटा अभी भी वीक है।
यहाँ पे एक स्ट्रेटजी भी बनती है कि sell Nifty buy bank Nifty. एक लाख छप्पन हज़ार आपके सत्रह हज़ार नौ सौ पे ही कॉल सेलर हैं और अठारह हज़ार पे तो पूछना है क्या तीन लाख के करीब है। तो अगर गलती से कल nifty ने अगर अठारह हज़ार बीस पच्चीस ब्रेक कर गया तो तगड़ी शॉर्ट कवरिंग बनेगी, क्योंकि तीन लाख के कॉल सेलर ट्रैप हो रहे होंगे। ठीक है, तो ये आपको ध्यान देने वाली बात होगी अठारह हज़ार के लेवल पे। अभी अगर सपोर्ट साइड से देखेंगे तो देखिए काफ़ी छोटे छोटे सपोर्ट हैं, सत्रह हज़ार नौ सौ पे एक लाख चालीस हज़ार, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास पे एक लाख इकसठ हज़ार और यहाँ दूर वाले पे भी सत्रह हज़ार सात सौ पे भी एक लाख चौंतीस हज़ार है। तो nifty डेफिनेटली हर तरीके से जो है वीक दिखाई दे रही है और nifty में कहीं भी कोई दिखने का जो है आ, मतलब नाम नहीं है कि कहीं से कुछ हो सकता है। लेकिन अगर एनी हुआ अठारह हज़ार बीस पच्चीस का लेवल ब्रेक होगा तो एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग nifty में भी बन सकती है, ये लेवल ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप टेलीग्राम पर नहीं है तो इस टाइप की जो भी कॉल हमारी लाइव आती है उसको एंजॉय करने के लिए जस्ट सर्च कीजिए at the rate Nifty view या नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उसको क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए ताकि आप इस टाइप की कॉल जो है ले सकें। अब हम लोग दोस्तों बात करेंगे finance nifty की। तो finance nifty ने आज एक अननोन लेवल से, मतलब जहां पे कहीं उम्मीद नहीं थी वहां से बाउंस बैक दिया, क्योंकि सारा मार्केट ही दिया। तो कल के लिए जो रेजिस्टेंस निकल के आया वो अठारह हज़ार सात सौ पचहत्तर, सपोर्ट अठारह हज़ार चार सौ बाईस का। अब देखिए क्या करना है finance nifty में, सिंपल है, जहां पे क्लोजिंग आई है अठारह हज़ार पाँच सौ छाछठ की, यही चार सौ पैंतालीस चार सौ पचपन का जो है सपोर्ट है काफ़ी अच्छा खासा कल के हिसाब से। ठीक है, तो यानी यहाँ अठारह चार सौ निन्यानवे यानी कि पाँच सौ का मोटा मोटी सपोर्ट है। अगर अठारह पाँच सौ होल्ड है तो हमें बाई साइड भी लेके चलना है। अगर अठारह हज़ार चार सौ पचहत्तर ब्रेक हो जाता है ओपनिंग के बाद तो हम यहाँ से फिर से सेल भी लेके चलेंगे। सिर्फ एक ही लेवल है, याद करके रख लीजिएगा, अठारह हज़ार चार सौ पचहत्तर। अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों वेस्ट डिनर की। तो वेस्ट डिनर देखिए अभी सेल ऑन राइज है, आज जस्ट एक छोटा सा ट्रेड लिया है, ग्रीन कैंडल क्लोजिंग की है। हो सकता है कि यहाँ से कल ऊपर बाउंस करे या यहाँ से एक बार के लिए रिवर्सल करके भी ऊपर नीचे जा सकता है। तो जो लोग सेल कंटिन्यू किए हैं अपने प्रॉफिट एसएल के साथ होल्ड करें, बाकी अगेन ये लो ब्रेक होगा तो फिर से सेल स्टार्ट हो जाएगा। अब हम लोग बात करेंगे कल के लिए दो बेहतरीन स्टॉक की। तो बेसिकली आज मैंने तीन स्टॉक्स निकाले हैं। पहला स्टॉक है बीपीसीएल। बीपीसीएल को आपको डीप में बाई करना है 349 350 के आसपास, यहाँ से दो तीन पॉइंट नीचे एसएल मेंटेन करेंगे 340 का। इसके बाद नेक्स्ट कॉल है दोस्तों सेल। काफ़ी दिनों से जो है यहाँ पे एक्युमुलेशन चल रहा है अच्छी खासी रैली के बाद। नॉर्मली यही होता है कि अच्छा खासा मूव लेने के बाद मार्केट एक्युमुलेट होता है। तो कल से फिर से नज़र पर रखिए 89.20 के ऊपर विथ एस एल 8650। नेक्स्ट जो स्टॉक है दोस्तों वो है ओएमसी का ही है, मेटल और इसी का जो है अभी टाइम है, यही स्टॉक जो है चलेंगे। तो पहला जो स्टॉक है बीपीसीएल वो भी इसी ग्राउंड से है, दूसरा इसी ग्राउंड से, तीसरा भी इसी ग्राउंड से। नेक्स्ट जो स्टॉक है दोस्तों वो है हिंद पेट्रो एचपीसीएल। इसको हमें बेसिकली बाई करना है दोस्तों 253 252 के आसपास और एसएल मेंटेन करेंगे 246 का। ठीक है, इसका लेवल मैंने नोट नहीं किया ऊपर, तो आप ध्यान से लिख लीजिएगा 253 250 के पास एसएल मेंटेन करेंगे 244 245, दोनों में से कोई भी जो मेंटेन कर सकते हैं। उम्मीद दोस्तों कि आपको वीडियो हेल्प होगी। वीडियो हेल्प हो रही है लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thank you so much.